मेरा नाम anujkumar है और 12 साल का मेरा बैंकिंग के अंदर टीचिंग एक्सपीरियंस है, मुखर्जी ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों ही प्लेटफॉर्म पे। तो आइए आज इंट्रोडक्शन में आपके सामने सबसे पहले हम बैंकिंग के सिलेबस पे चर्चा करते हैं कि बैंकिंग का सिलेबस क्या है आपके सामने। तो बैंकिंग के सिलेबस में जैसे आप देखेंगे तो आपके पास में यहाँ पर मैं IBPS PO के सिलेबस की बात कर रहा हूँ 2022 के अकॉर्डिंग। तो जैसा कि आपके पास में यहाँ पर इंग्लिश लैंग्वेज आपके पास में नंबर ऑफ क्वेश्चंस 30 रहेंगे। इंग्लिश लैंग्वेज जैसा आप देख पा रहे हैं कि आपके पास में नंबर ऑफ क्वेश्चंस आपके यहाँ पर 30 रहेंगे और आपके पास में हर एक क्वेश्चन एक नंबर का होगा, तो 30 मार्क्स का है। और यहाँ पर टाइम आपका जो है सेपरेटली होता है, तो यहाँ पर आपके पास में 20 मिनट का आपके पास में टाइम भी रहेगा इसके लिए। और बात करते हैं यहाँ पर न्यूमेरिकल एबिलिटी, तो न्यूमेरिकल एबिलिटी में आपके पास में यहाँ पर आपका अर्थमेटिक रहता है कंप्लीट, और इसके साथ साथ में कुछ स्पेसिफिक चैप्टर बैंक में रहते हैं, like क्वाड्रेटिक इक्वेशन हो गया और आपका सिंप्लीफिकेशन हो गया, आपका डीआई हो गया। तो ये आपका 35 क्वेश्चंस होंगे और ईच क्वेश्चन आपका 1 मार्क्स का, 20 मिनट्स इसके लिए भी टाइम आपको मिलेंगे। और इसके साथ साथ आपका रीजनिंग 35 क्वेश्चंस, 35 मार्क्स और 20 मिनट्स। इस तरीके से आपके पास में 1 आवर का आपका पहला पेपर प्री पेपर, और इस प्री आपका जो है नंबर ऑफ क्वेश्चन 100 हुए और 100 मार्क्स का होगा। ये सिर्फ और सिर्फ क्वालिफाइंग राउंड रहेगा आपका, इसके मार्क्स आगे काउंट नहीं होंगे। आप प्री को अगर आप, अ, क्वालिफाई कर जाते हैं then आपका एक पेपर आपका मेंस का होगा। और मेंस में अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर बस आपके पास में नंबर ऑफ क्वेश्चंस आपके यहाँ पर सेम रहेंगे, बस उन ईच क्वेश्चन के वेटेज बढ़ जाएंगे, उनके मार्क्स बढ़ जाएंगे। तो इस तरीके से रीजनिंग एंड कंप्यूटर एप्टीट्यूड आपके पास में 45, एक ये नया, क्योंकि आपके प्री में 3 सब्जेक्ट थे, अब मेंस में कितने सब्जेक्ट आए आपके पास में, मेंस में आपके पास में 4 सब्जेक्ट आ जाएंगे, जिसमें आपके पास में यहाँ पर एक कंप्यूटर एप्टीट्यूड भी आपके पास में आ गया है। और इंग्लिश 35 और डाटा एनालाइज एंड इंटरप्रिटेशन, ये मैथ्स ही है, इसमें अर्थमेटिक और डीआई कंप्लीट होगा। अर्थमेटिक के सारे चैप्टर होंगे, जो भी मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि कौन-कौन चैप्टर आपके अर्थमेटिक में होंगे। पहले की तरह 35 क्वेश्चंस और जनरल अवेयरनेस और इकोनॉमिक्स बैंकिंग आपके पास में यहाँ पर 40 आपके मार्क्स का, तो 155 के आपके पास में टोटल आपके पास में नंबर ऑफ क्वेश्चंस हुए, 200 मार्क्स का इसका वेटेज रहेगा और 180 मिनट्स इसके लिए आपको मिलेंगे। और डिस और अगर मैं बात करूं इसके जो है वो फाइनली, तो आपके पास में इसके बाद आपके पास में डिस्क्रिप्टिव लेटर एंड एसे भी आपके पास में, जो कि मेंस के बाद आपका थर्ड लेवल पर आपके पास में आएगा, जिसमें कि आप देख सकते हैं कि आपके पास में यहाँ पर आपके पास में दो कुछ भी राइटिंग के लिए आएगा और यहाँ पर आपको 30 मिनट्स का टाइम मिलेगा और इसके जो है मार्क्स 25 आपके रहेंगे।
बात करते हैं सिलेबस की, तो सिलेबस में देखें आप कि ये जो सिलेबस है और इसका वेटेज आप अपने सामने देख पा रहे हैं कि बैंकिंग के अंदर किन किन चैप्टर्स की क्या क्या वेटेज रहती है। तो जैसे आप अपने सामने देख रहे हैं कि चैप्टर आपका टाइम एंड वर्क, दो question, pipe and cistern, ratio and proportion, percentage, profit and loss. मैं थोड़ा सा साइड हो जाता हूँ ताकि आप देख पाएं। डाटा इंटरप्रिटेशन, देखिए मेन मेन चैप्टर कौन से आपके डाटा इंटरप्रिटेशन आप देख पा रहे हैं जो आपके पास में सबसे ज्यादा वेटेज रख रहे हैं। एक तो डाटा इंटरप्रिटेशन आप देखिए, एक चैप्टर जो कि फाइव आपके क्वेश्चन इसमें आ जाते हैं। दूसरा आपका क्वाड्रेटिक इक्वेशन जो कि आपके पास में फाइव क्वेश्चन आ जाते हैं, और एक आपका नंबर सीरीज फाइव और एक आपका सिंप्लीफिकेशन फाइव। तो मैंने क्या कहा आपका पैंतीस क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आते हैं, जिसमें से सिर्फ चार चैप्टर भी अगर आप पहले रेडी करते हैं तो ये चार चैप्टर ही आपको ट्वेंटी आपके क्वेश्चन अटेम्प्ट हो जाएंगे, ट्वेंटी मार्क्स तो आपको सिर्फ ये चार चैप्टर ही दे रहे हैं। और इस चार चैप्टर को प्रिपेयर करने में हार्डली आपका फिफ्टीन टू ट्वेंटी डेज लगेगा। तो सिर्फ पंद्रह दिन की तैयारी में आप कह सकते हो कि आपके ट्वेंटी आउट ऑफ ट्वेंटी स्कोर हो जाएंगे इन चार चैप्टर में से। अब आपको सर ऐसे कैसे पॉसिबल है पंद्रह दिन में? आइए कुछ एग्जाम्पल लेते हैं, क्योंकि देखिएगा आपके बैंक में है ना सारा रोल आपकी कैलकुलेशन का होता है। बैंकिंग एग्जाम का पैटर्न ही कैलकुलेशन पर डिपेंड रहता है। अगर मैं मैथ्स के ऊपर बात करता हूं तो मैथ्स में से आपके सामने क्वेश्चन है, मैं एक छोटा सा एग्जाम्पल ले रहा हूं कि आप कहेंगे सर आप इस क्वेश्चन को हम कैसे सॉल्व करेंगे। तो देखिए इसका सॉल्व करने का तरीका क्या है, आप इसको अप्रोक्सीमेशन मेथड से आप जा सकते हैं, क्योंकि आपके सामने जो ऑप्शन है इस ऑप्शन में बिल्कुल क्लोज ऑप्शन नहीं है, दूर दूर ऑप्शन है एक दूसरे से। तो अगर आप अप्रोक्सीमेट भी कोई आंसर लेकर आते हैं तो वो आपके पास में जो आंसर होगा उसके नियरेस्ट ही आंसर आएगा। फॉर एग्जाम्पल देखिए पॉइंट के बाद अगर आपका वन होता है तो इसका कोई महत्व नहीं देना है अप्रोक्सीमेशन में, इसको आप हटा के बात कर सकते हैं। हाँ, पॉइंट के बाद अगर आपके पास में फाइव से बड़ा कोई डिजिट आ गया तो इसको भी आप हटा करके आप थ्री की बात कर सकते हैं। टू पॉइंट नाइन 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 की जगह पर आप थ्री बोल सकते हैं। अब थ्री को आप इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास में वन जीरो टू आ गया। देखिए कितने इजिली आप कर पा रहे हैं। इसको आप सिर्फ आप थर्टीन ही कंसिडर करें और इसको आप जो है यहाँ पर सात आप ले लें तो आपके पास में यहाँ पे ninety one equals to under root x. तो हमें पॉइंट्स में पढ़ना ही नहीं है यहाँ पर, मेरी बात समझ रहे हैं आप? तो आपके पास में इलेवन का स्क्वायर आपके पास में एक्स और आपका वन ट्वेंटी वन और आप यहाँ पर आपके पास में बीस का करेक्ट आंसर है। तो इस तरीके से मैं आपको कुछ बहुत सारी ट्रिक्स बताऊंगा जिससे कि आप जो है अपने क्वेश्चंस को हार्डली दस सेकंड से कम के अंदर ही आप अपने क्वेश्चंस को आप सॉल्व कर पाएंगे। लेकिन कैलकुलेशंस की स्पीड कैसे बढ़ेगी? जैसे आपके सामने ये कैलकुलेशन है तो स्टूडेंट्स क्या करते हैं कॉम्पिटेटिव एग्जाम में, बैंक एग्जाम में चीजें आती तो हैं लेकिन आती हुई चीजें भी छूट जाती है। रीजन क्या है? क्योंकि वो कैलकुलेशन में फंस गए, वहां पर टाइम काफी कंज्यूम हो गया। लेकिन आपको कैलकुलेशन को आसान करने के लिए आपको ट्रिक्स सीखने पड़ेंगे, उस ट्रिक से कैलकुलेशन करें। फॉर एग्जाम्पल जैसे आपके पास में यहाँ पर है तो यहाँ पर आप एक काम कर सकते हैं, मैं ट्रिक डिटेल में बताऊंगा COURSE के अंदर, पर फिलहाल आप देखिए कि कितनी जल्दी कैलकुलेट चीजों को कर सकते हैं। जैसे सिक्स से नेक्स्ट नंबर सेवन होता है और अगर आपने इसको मल्टीप्लाई कर दिया तो सिक्स एंड सेवन फोर्टी टू और आपने इन दोनों यूनिट डिजिट को मल्टीप्लाई कर दिया तो आपका सिक्सटीन। तो देखिए कैलकुलेशन में इतना टाइम नहीं लेने हैं।
क्लियर है? अब जैसे आप यहीं पर देख लीजिए कि आपके पास पे ये 100 से अबव क्या है, 8 है, ऐड कर देंगे तो आपके पास में क्या आ गया, ये ये 120 आ गया और इन दोनों को आप मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा आपका 96। तो मल्टीप्लाई इतनी जल्दी आपका हो सकता है जो आपका चार पाँच सेकंड के अंदर हो जाए। लेकिन ये सब ट्रिक एंड टेक्निक सीखना पड़ेगा आपको। वैदिक मैथ्स में से जाकर के हम चीजों को डिस्कस करेंगे जिससे कि आप पाँच सेकंड के अंदर आप मैथ्स के क्वेश्चंस को, किसी भी क्वेश्चंस को आप सॉल्व कर सकते हैं। अब यहाँ पर आपको स्क्वायर करना हो तो इसमें भी कोई बड़ी प्रॉब्लम नहीं है। सिर्फ नेक्स्ट नंबर सेवन से आठ है और मल्टीप्लाई करेंगे तो 56 आपका आ जाएगा और पांच का स्क्वायर कर देंगे तो 25 आ जाएगा। तो इस तरीके से आपको बहुत कुछ सीखना है। अब आप मेरी बात समझिएगा, सर पॉइंट डेसिमल को आता है ना, तो डेसिमल को देखते ही हम क्या करते हैं, पीछे हट जाते हैं। नहीं, वो तो और आसान है डेसिमल को आपका करना। अब मेरी बात मानिएगा, ये पॉइंट सेवन फाइव है। सोचिए पॉइंट सेवन फाइव को अगर मैं फोर से मल्टीप्लाई कर दूं, ये फिक्स चीजें हैं, पॉइंट में चीजें रहती क्या है, point five, point seven five, point one two five. तो इस चीज को पहले लर्न कर लेना है कि पॉइंट सेवन फाइव का अगर आप फोर से मल्टीप्लाई कर दोगे तो वो थ्री बन जाता है। तो इसी तरीके से मैं अपनी तरफ से क्या करूंगा, फोर से मल्टीप्लाई एंड फोर से डिवाइड। तो फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो सबसे पहले आप देखेंगे ये तेईस को चार से आप मल्टीप्लाई करेंगे तो नाइनटी टू, क्योंकि बीस अस्सी और तीन बारह, नाइनटी टू और नाइनटी टू और ये आपका जब चार से मल्टीप्लाई होगा तो तीन और मिल जाएगा। तो क्या बन गया टोटल नाइनटी फाइव बन गया। अब फोर से मल्टीप्लाई करा तो फोर से डिवाइड भी करना पड़ेगा, तो यहाँ पर मैंने डिवाइड करा तो इसने इसको कैंसिल कर दिया। अब यहाँ पर अगर आप सॉल्व करेंगे तो दस, अठारह और एक उन्नीस, मेरी बात समझे जी। तो यहाँ पर आपके पास में इसका नब्बे आ गया। तो कितनी जल्दी कितनी फास्ट आप कैलकुलेशन कर सकते हो। अब जैसे आपके पास में पॉइंट वन टू फाइव है, आप समझते हैं कि अगर इसको आठ से मल्टीप्लाई करेंगे तो वन बनेगा। तो मैं यहाँ पर क्या कर रहा हूँ, आठ से मल्टीप्लाई और आठ से डिवाइड कर रहा हूँ। आठ से डिवाइड करते हैं यहाँ पर मेरे पास में क्या आ गया, यहाँ पर मेरे पास में सात आ गया और आठ से मल्टीप्लाई करते हुए यहाँ पर करूंगा तो क्या आ जाएगा चौबीस और एक पच्चीस। तो मैं अपने कैलकुलेशन को यहाँ पर आप देख पा रहे हो, मैं कितने इजीली और कितने फास्ट तरीके से मैं अपने कैलकुलेशन को यहाँ पर कर पा रहा हूँ। तो हाँ जी देखिएगा, इसी तरीके से आप अगर आप यहाँ देखें कि आपके पास में जैसे एक क्वेश्चन है, एक चैलेंज ये है कि 125 से मल्टीप्लाई करना है, तो डियर 125 से अगर आप मल्टीप्लाई करें तो सोचिए अगर आठ से मल्टीप्लाई कर करके आपको तीन जीरो मिल जाएंगे। तो मैं फिर से वही अप्रोच लेकर आ रहा हूं कि आठ से मल्टीप्लाई एंड एट से डिवाइड। तो ये तो मुझे इसकी टेंशन है नहीं क्योंकि ये मुझे तीन जीरो दे देगा। अब जब मैं आठ से डिवाइड करूंगा तो यहाँ पर आप इजिली इसको डिवाइड कर सकते हैं कि आपके पास में दो से जाएगा आपके पास में सोलह और आपके पास में यहाँ पर बच जाएगा सात। क्लियर है जी, समझ में आया आपको? और यहाँ पर आपके पास में आएगा नौ पे आपके पास में बहत्तर और फिर से आपके पास में यहाँ पर बच गया सात और फिर से आपके पास में नौ पे जाएगा आपका बहत्तर और चार और इस तरीके से आप अपने पास में और ये आपका थाउजेंड बनेगा तो तीन जीरो इसके पीछे लगा दीजिए। तो इस सबसे सीखने की आपको यहाँ पर नीड है। अब पॉइंट टू फाइव को फोर से मल्टीप्लाई एंड फोर से डिवाइड वाला प्रोसेस हो गया यहाँ पर। तो जब फोर से डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा नाइन और अड़तालीस और ये एक आपका उनचास। तो ये सब चीजें हम डिटेल में समझेंगे। फिलहाल मैं आपको ये बताने की कोशिश कर रहा हूं कि आप कितने इजीली क्वेश्चंस को आप अटेम्प्ट यहाँ पर कर सकते हैं।
अब आप देखिए जैसे क्वाड्रेटिक इक्वेशन का ही एक क्वेश्चन आ गया आपके सामने, तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन जो कि पांच क्वेश्चन आएंगे पेपर में, इसका ट्रिक है, आप कहोगे सर रूट को कैसे सॉल्व करें। सबसे पहले देखिए आप किस तरीके से सॉल्व कर सकते हैं इसको। ये माइनस है, दो वैल्यूज तो आएंगे पता है आपको एक्स के, तो ये माइनस है तो प्लस, और ये प्लस है तो आपका क्या हो जाएगा माइनस, दो वैल्यू क्या आएंगे। अब आप खुद सोचिए, चलिए आपको ये रूट तीन से प्रॉब्लम है ना, तो एक काम करिए पहले तीन से इसको आप डिवाइड कर देंगे तो पंद्रह आ गया, अब ये भी आपका हट गया और आपका रूट थ्री भी आप अवॉइड करें। क्लियर है, ये आपका एक्स ही है, वाई नहीं आपका एक्स है। अब देखिएगा आप, आप खुद प्लान करें, मल्टीप्लाई करके पंद्रह आ जाए और ऐड कर करके आपके पास में क्या आ जाए, आठ आ जाए, तो पांच और तीन, तो दो वैल्यू आ गई आपके पास में पांच और तीन। अब ये रूट थ्री हटाया था तो रूट थ्री आप साथ में लगा दीजिए और डायरेक्ट आपके पास में दो वैल्यूज आपके पास में आ जाएंगे। ऐसे आपके पास ट्रिक्स, बहुत सारे ट्रिक्स ऐसे हैं जो क्रॉस चेक कर सकते हो आप। आपके पांच क्वेश्चन, हर क्वेश्चन तीन सेकंड चार सेकंड का समय लेगा। क्वेश्चन ये आपको मैंने सिंप्लीफिकेशन दिखा दिया आपको वो, तो ये सिर्फ पंद्रह दिन के अंदर ही आप अपने बीस मार्क्स में वैसे तैयार कर सकते हैं और बाकी अर्थमेटिक में और अच्छे से ट्रिक से शॉर्टकट से चीजों को यहाँ पर सीखेंगे। तो ये आपका था सिलेबस। और अब हम क्या COURSE में करने वाले हैं वो एक थोड़ा सा आपने जो है एक चीजें देख ली हैं, इसको डिटेल में जब वन वन आवर की क्लासेस होंगी तो लॉजिक के साथ में बहुत सारे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस और पीडीएफ के साथ में हम आपके साथ में मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। Thank you, thank you so much.